ब्रेक के बालब का स्वाकत है हिमाचल परदेश के जिला ब्लासपुर के जुखाला क्षेतर में उस समय देहशत फैल गी जब एक खेत में पाकिस्तानी गुबारा मिला जिसके साथ एक सिक्का भी बंदा हुआ था जिस पर उर्दू भाषा में कुछ लिखा था इस गुबारे के जैसे जैसे खबर क्षेतर में फैली बैसे बैसे क्षेतर में देहशत फैल दी गई और जैसे ही गुबारे से सिक्के को घोला गुबारा फिर से उड़ गया और उन्ची बंदला की पहाड़ी के तरफ चला गया हिमाचल परटेश के जिला बिलासपुर के जुखाला क्षेतर में पाकिस्तानी गुबारा और पाकिस्तानी सिक्का मिलने से देशत फैल चुकी है जुकाला क्षेतर में उसमें देशत फैल गई जब एक खेत में पाकिस्टानी गुबारा मिला जिसके साथ एक सिक्का भी बंदा हुआ था जिस पर उर्दु भाषा में कुछ लिखा था इस गुबारे की जैसे जैसे खवर शेतर में फैली बैसे बैसे क्षेतर में देसत फैलती चली गई और जैसे ही ग्रामिनों ने गुबारे से सिक्के को खोला गुबारा फिर से उड़ गया और अनला की पहाड़ीं की तरफ चला गया प्राप्चानकारी के अमसार जुखाला क्षितर के साथ लगते अपपर स्याहुला में खेत में एक गुबारा पड़ा मिला गाउं की एक महिला निर्मला देवी पत्नी बालक राम आयू चोबन बश सुबा सुबा अपने पशुँ को चारा डालने के लिए पशुशाला जा रही थी उस समय इसमाहिला ने खेत में पड़ा ये गुबारा देखा उसके बतीजे बिक्रम ठाकों ने पशुशाला में जाकर ये गुबारा देखा उसने देखा कि इस गुबारे के साथ कुछ बंदा है जब इसे खोल कर देखा तो इसके साथ एक अलमीनियम का सिक्का बंदा था जिस पर उड़्दू भाषा में कुछ लिखा था इसके अलाबा इस पर चान तारे इसलामिक निशान बने थे जिसे देखकर ऐसा लग रहा था क बंदला की पहाड़ीं की तरफ चला गया जिसके बाद इसकी सूचना पुलिस चो की नमहोल को दे दी गई सूचना मेलते ही पुलिस चो की नमहोल ब बरमार्ण थाना से एक टीम मोगे पर पहुँच गई परमर्ना थाना प्रभारी बिलोचन नेगी ने मोगे पर पहुँचकर इसकी च्छानबिन की तता सिक्के को अपने कबजे में लेकर आगे की कारवाई शुरू कर दी के साथ एक सिक्का बंदा हुआ था और जब सिक्के को पकड़ के देखा गया तो उसमें उर्दू में कुछ शब्द लिखे हुए थे जो सिक्का है करंसी है इस नदर्ब में पुलिस मागने की च्छानबिन कर रही है और गुवारा और उसके हाँ से निकलके उड़ गया इस सा प्रकरण की पुलिस जो है गयंता से छानबिन कर रही है कि यह वारा है जो है कहां से आया और इसमें इसका क्या परेज़न था जैसे भी स्थिती होगी उसके मताविक जो है कारूनिकारवाई कि